चीज़ से। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। और चलते हैं वीडियो की तरफ, बताती हूँ कि वो क्या चीज़ है। उस पहले दोस्तों ये बुढ़ापे की बीमारी थी कि जैसे ही बुढ़ापा आता था हड्डियों में दर्द होना शुरू हो जाता था। अब ये जवान जवान लोग जो होते हैं ना, उनके हड्डियों में भी दर्द शुरू हो गया है। कहीं ना कहीं कैल्शियम की कमी, कहीं ना कहीं धूप की कमी, एसी में बैठना, ऑफिस में बैठना जहाँ की धूप ना मिलना, में पैरों में, जोड़ों में हर जगह दर्द होने लगा है, क्योंकि vitamin D की डी की भी कमी होती है। कैल्शियम की कमी होती तो है, पर vitamin D की कमी की वजह से भी दोस्तों जोड़ों में दर्द बहुत ज़्यादा होता है। तो इसके लिए आप जो है रात में कोई तेल ऐसा बनाइए, अजवाइन, लहसुन, अदरक का, वो मालिश करिए। उसके बाद जो है गिलास भर करके दूध पीना शुरू करिए और जो है हफ्ते में दो बार चूना लेना शुरू करिए। उसके बाद देखिए आप कैसे दौड़ते हैं, ठीक है। और धूप बहुत ज़रूरी है, चाहे गर्मी हो चाहे ठंडी हो।
पहली चीज़ लेने जा रही हूँ दोस्तों Makhana. 100 ग्राम Makhana में 350 कैलोरी होती है दोस्तों। इसमें सोडियम होता है, फास्फोरस होता है, बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है, आयरन होता है, कई विटामिन पाई जाती हैं मखाने में दोस्तों। बहुत सारा जो है फाइबर पाया जाता है। यह हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है, हड्डियों को मजबूत करता है, दिल की बीमारी को मजबूत करता है। आपके जो जिसको हार्ट का पेशेंट होता है उनको हमेशा बताया जाता है कि आप एक मुट्ठी Makhana और एक मुट्ठी मूंगफली आप डेली खाएं, ठीक है। अब दूसरी चीज़ लेने जा रहे हैं दोस्तों तिल। तिल लोगों को लगता है कि मतलब ठंडियों में ही तिल खाना चाहिए, तिल के लड्डू, लेकिन नहीं दोस्तों, तिल में इतना ज़्यादा कैल्शियम होता है कि आपके तीन से चार गिलास दूध में जितना कैल्शियम नहीं पाया जाता है उतना आपको एक तिल के लड्डू में, मतलब कि दो से तीन चम्मच तिल में इतना कैल्शियम आपको मिलता है, चाहे गर्मी हो चाहे ठंडी हो। अगर आप Makhana, ये तिल हैं और सारी चीज़ों का यूज आप करते रहते हैं, खाते पीते रहते हैं, तो आपकी हड्डियां ज़रूर मजबूत होंगी। आज का जो Powder बनाने जा रही हूँ ना, ये आप दो साल के बच्चे को भी आप पिला सकते हो। बच्चों को ऐसा Powder दीजिए, उनका खान पान अच्छा होता नहीं है तो कम से कम एक चम्मच दो चम्मच Powder अगर दूध में दे दिया जाएगा तो समझ लीजिए कि उनकी हड्डियाँ बचपन से ही मजबूत होंगी, तो बुढ़ापे में भी उनको कट कट की आवाज़ नहीं आएगी। और आप लोग भी पीते रहिए। इसमें बहुत अमीनो एसिड पाया जाता है, बहुत सारा इसमें फाइबर पाया जाता है, बहुत सारा फाइबर पाया जाता है दोस्तों। तिल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, इसकी मैं तारीफ़ कितना ही करूं, ठीक है। और तीसरी चीज़ मैं इसमें डालूंगी दोस्तों चना। चना दोस्तों इतना ताकतवर होता है कि देखिए घोड़ों को भी खिलाया जाता है और घोड़ा कितनी तेज़ी से भागता है, कितना ज़्यादा उनके पैरों में ताकत होती है। इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, इसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत कम पाया जाता है, तो जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं उनके लिए तो रामबाण है। इसमें फैट्स बहुत कम पाया जाता है, इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा पाया जाता है, कैल्शियम बहुत ज़्यादा पाया जाता है, आयरन बहुत ज़्यादा पाया जाता है, खून बढ़ाने की मशीन है और सारे विटामिन्स इसमें पाए जाते हैं। दिल दिमाग को तेज़ रखता है, खून को साफ करता है और चेहरे पे भी निखार आता है। अगर डेली आप चना खाएं, इम्यूनिटी पावर आपकी हाई करता है और डायबिटीज़ को तो बहुत ही ज़्यादा राहत मिलने वाली है।
सुबह चना खाना शुरू करिए। और नहीं तो ये जो Powder बना रही हूँ ना, इसको दो चम्मच दूध में डालिए और खा लीजिए। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपको डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ बहुत बढ़ी हुई है, तो आप Makhana की क्वांटिटी या तो कम कर दीजिएगा या तो Makhana हटा दीजिएगा। आपको पता है कि नहीं पता है, Makhana में बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जैसे चावल में पाया जाता है। जैसे चावल खाने के बाद शुगर बढ़ती ना, उसी तरीके से Makhana खाने के बाद शुगर बढ़ती। थोड़ा बहुत खाने में कोई हर्ज नहीं है, थोड़ा बहुत खाइए, लेकिन ज़्यादा Makhana खाएंगे तो आपकी शुगर बढ़ जाएगी। और इसमें बादाम ले लीजिए मौसम के हिसाब से, गर्मी है तो कुछ कम ले लीजिए, ठंडी है तो बहुत ज़्यादा ले लीजिए। बहुत ज़्यादा क्या मतलब जितना आप ले सकते हैं, एक कटोरी बादाम आप डाल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होता है। अगर चाहते हैं कि आपके आपके अंदर गर्मी है तो आप जो है बादाम को भिगो दीजिए, उसके बाद आप धूप में सुखा लीजिए। अब ये क्या चीज़ है, ये है भैया जादू, जादू कर देता है आपके शरीर में। ये है गोंद। जब आप जानते हैं ना, जब जच्चा बच्चा बच्चा होता है तो जच्चा को खिलाया जाता है गोंद। क्यों? क्योंकि कमर के लिए बहुत ज़्यादा मजबूत करता है, हड्डियों के जोड़ों के दर्द, जैसे उंगलियां हैं, कलाई हैं, जोड़ जोड़ जो दर्द होते हैं उसके लिए फ़ायदा करता है गोंद। ये बहुत ही ज़्यादा, इतने इसमें इतनी ज़्यादा ताकत है कि मैं क्या बताऊं। और ये है गरी का बुरादा, नारियल का बुरादा, गरी, सूखी गरी होती ना, इसमें बहुत ज़्यादा कैल्शियम, बहुत ज़्यादा कैल्शियम पाया जाता है। शुगर के लोग भी इसको खा सकते हैं। इसमें इसमें दोस्तों कैल्शियम पाया जाता है, आयरन, प्रोटीन, विटामिन सी पाया जाता है और बहुत सारा फाइबर पाया जाता है। इसलिए जो है आप जो है शुगर के लोग भी इसे खा सकते हैं और हड्डियों को बहुत ही ज़्यादा मजबूत करता है। अब मैं सारी चीज़ों को रोस्ट करूँगी, ऐसे कोई तेल कोई घी इसमें नहीं पड़ेगा, क्योंकि बस ये सब चीज़ें भुन जाएंगी। इसको जो गोंद है ना, ये सूखा ही मैं भूनूंगी और मैं आपको दिखाऊंगी कि जब सूखा भुनेगा तो ये किस तरह से फूट जाएगा। किसी घी तेल की ज़रूरत नहीं है। हार्ट के जो पेशेंट हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा कि तेल घी में इसको फ्राई ना करें। अब सारी चीज़ें भुन गई हैं। अब देखिए गोंद को देखिए, ये देखिए गोंद किस तरह से सूखा भुना है और आप इसे तोड़ेंगे तो एकदम Powder बन जाएगा। ये देखिए बहुत अच्छा भुन गया है हर चीज़। अब क्या है, जब हल्की सी भुन जाती है ना तो ये अच्छी तरीके से पिस भी जाती है, तो इसलिए इस तरह से भून लीजिए। और हो सके तो Makhana पहले भून लीजिएगा, क्योंकि Makhana में थोड़ा सा टाइम लगता है, नहीं तो आप साथ में भून लीजिए। अब ये सारी चीज़ें दोस्तों पीसी जाएंगी और आपको मैं दिखाती हूँ कि किस तरह से आपको लेना है, कैसे लेना है, ये आप पूरी वीडियो देखिएगा दोस्तों। और ये इसमें चना और बादाम डाल दीजिएगा। इसको मैंने भूना नहीं है क्योंकि ये सब चीज़ें ऐसी ही हैं। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा प्लीज़ दोस्तों। और देखिए दूध ले लीजिए, अगर जिसको दूध सूट नहीं करता है वो पानी के साथ ये Powder आराम से खा सकते हैं।
जिनको दूध सूट नहीं करता, कभी-कभी दूध से गैस बनने लगती है, तो आप पानी में घोल के इसको पीजिए। एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को आप इसको पी सकते हैं। इसमें मैंने मिश्री इसलिए नहीं डाली है दोस्तों कि मैं मीठा खाना बिल्कुल पसंद नहीं करती, मुझे डायबिटीज़ नहीं है, लेकिन मीठे से मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बच्चों को दीजिए तो चीनी डाल करके पीस करके दे दीजिए। अगर आप, अगर आप चीनी नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे खा लीजिए, जैसे मैं लेती हूँ ना तो मैं, मैं इस तरह से कर रही हूँ, इसीलिए मैंने मिश्री नहीं डाला है। आप मिश्री डालिएगा, अपने बच्चों को दीजिए, आप पीजिए। नमस्कार।